नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान मंगलवार को महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे के बेटे श्रीकांत ने हनुमान चालीसा सुनाई। इससे पहले उन्होंने एबीसीडी सुनाते हुए मोदी सरकार की स्कीमों की जानकारी दी। शिवसेना के उद्धव ठाकरे गुट पर हमला बोलते हुए श्रीकांत ने कहा कि इन लोगों ने तो हनुमान चालीसा पढ़ने वालों को जेल में भेज दिया और उन पर देशद्रोह का आरोप लगा दिया। दरअसल उन्होंने अमरावती की सांसद नवनीत राणा का जिक्र किया। नवनीत ने उद्धव ठाकरे के घर के बाहर हनुमान चालीसा पढ़ने का ऐलान किया था, जिस पर उन्हें गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया था। श्रीकांत शिंदे ने शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट पर सवाल उठाते हुए कहा कि आप 2019 में किसकी तस्वीरें लगाकर चुनाव जीते थे, फिर आपने धोखा देकर बाला साहेब ठाकरे के विचारों से समझौता कर लिया। उन्होंने कहा कि ठाकरे कहते हैं कि शिवसेना को मैं कभी कांग्रेस नहीं बनने दूंगा और ऐसा हुआ तो अपनी दुकान बंद कर लूंगा। आज इन लोगों ने कुर्सी के लिए उनके विचार से समझौता कर लिया। इन लोगों ने अनैतिक सरकार बनाई थी। उद्धव ठाकरे ने समाजवादी पार्टी के साथ सरकार बनाई, जिन्होंने कार सेवकों पर गोलियां चलाई थी। श्रीकांत शिंदे ने कहा कि कभी किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था कि शिवसेना और कांग्रेस मिलकर सरकार बनाएंगे। इन लोगों ने 13 करोड़ वोटरों के साथ गद्दारी कर दी। श्रीकांत ने कहा कि 2018 में जब अविश्वास प्रस्ताव आया था तो एनडीए की सीटें 2019 में बढ़ गई थी। अब एक बार फिर से ये लोग अविश्वास प्रस्ताव लाए हैं और अब एनडीए के सांसदों की संख्या 400 के पार हो जाएगी। उन्होंने कहा कि इन लोगों ने तो अब नाम ही बदल लिया है, क्योंकि यूपीए के कारनामों से जनता अजीज आ चुकी थी। पुरानी यादें लोगों के जहन से मिट जाएं, इसलिए नाम ही बदल लिया।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।